दोस्तो मैं मुहमद रिजुवान रजा रजब तयब अर्दुगान दिन बादिन तुर्की को मजबूत करता जा रहा है उनका खुआब है सल्तनत उस्मानिया के सुनहरे दिन को तुर्की में दोबारा वापिस लाना और इसी काम में वो जुटे विये हैं भरपूर कोच्च में लगे विये हैं आप लोगों को पता होगा कि तुर्की नाटो का सदस्य है इसके अलावा आपने एक नाम और सुना होगा बिरिक्स संगटन का बिरिक्स संगटन में चीन है, रूज, भारत, अमरिका और भी बहुत सारे देश है सौधी अर्बिया भी बिरिक्स संगटन में शामिल हो गया है बिरिक्स संगटन क्या है तो आपको बता दूँ कि ये बिरिक्स संगटन जो है वो एक दोसरे देशों की हेल्प करता है कारोबार में पैसे से आर्थिक तंगी से किसी भी देश में आ जाती है किसी तरह की कोई परिशानी हो तो ये बिरिक्स जो संगटन है इसके देश उस देश को उस परिशानी से निकालने में मदद करते है बिरिक्स संगटन लगातार बढ़ता जा रहा है ये के बाद एक देश इसमें जुड़ते जा रहे है जाहिर सी बात है जब इसमें चीन, रूस और इरान जैसे देश शामिल है तो अमरीका और यूरोब के देश तो इसमें शामिल नहीं होंगे लेकिन तुर्की नाटो का सदस से है तुर्की भी बिरिक्स संगटन का सदस से बनना चाहता है और बाकाइदा ख़बर ऐसी आ रही है कि काजान के अंदर बिरिक्स शेकर समेलन होने जा रहा है जिसमें रजब तयब अर्दुगान ने पहुंचने का ऐलान कर दिया है इनिविटेशन दिया गया था रजब तयब अर्दुगान को रजब तयब अर्दुगान ने बिरिक्स शेकर समेलन में जाने के इनिविटेशन को एकसेप्ट कर लिया है यानि अब जल ही तुर्की की तरफ से बाकाइदा इस बात को लेकर पूरी तरह से खुलासा कर दिया जाएगा कि वो बिरिक संगटन का सदसे बनने जा रहा है अगर तुरकी बिरिक संगटन का सदसे बन जाता है तो शायद तुरकी की नाटों की सदस्यता जा सकती है लेकिन नाटों से हटाना भी इतना आसान नहीं है तुरकी को सारे देश जब तक इस बात पर सहमती जाहिर नह सारे देशों की रजामंदी होनी चाहिए संगटन से बाहर निकानने के लिए भी सारे देशों की जो नाटों के देश हैं उन सब की रजामंदी होना चाहिए कुछ देश ऐसे हैं जो तुर्की के काफी करीब हैं नाटों के सदस्य हैं तो नहीं चाहेंगे कि तुर्की बाहर हो तुर्की अगर बिरिक्स संगटन का भी हिस्सा बन जाता है तो अमरीका जरूर प्रेशल डालेगा तुर्की के उपर वैसे तुर्की तो ये भी चाह रहा है कि हम यूरोबी यूनियन का भी हिस्सा बन जाएं यूरबी यूनियन का हिस्सा बनने के लिए भी तुरकी बहुत सारी कोशिशे कर रहा है तो तुरकी अपने फाइदे के लिए हर जगे घुसना चाहता है नाटो में भी घुसा हुआ है, बिरिक्स में भी घुसेगा और उद्धर यूरबी यूनियन में भी गुषने का पलान तुरकी बना रहा है और इस तरहे रजब ट According अर्दोगान तुरकी को हर तरहे से मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है और फिर से खिलाफत उस्मानिया के सुन्हरे दौर को लाने का खुआ देख रहे है फिलाल इसके बारे में क्या कहना है कौमेंट शक्ते में जरूर बताईएगा चलते हैं अगली खबर की तरफ हजरात मौतरम उदर हमास ने तुर्की विदेश मंतरले से बात की है हमास ने तुर्की विदेश मंतरले से कहा है कि देखिए इसराइल जो है वो बहुत सारी नई श शर्तों को हमास माल लें और हम समझोता करके अपने बंदकों को छुडा लें। हमास ने तुर्की से कहा है कि इस मामले पर अभी तक अमरीका की तरफ से हमारे उपर कोई दबाव नहीं डाला गया है। तो हफ्ते में लगातार कोशिश करेंगे कि किसी समझोते पर आप दोनों पहुचें और किसी तरह का कोई समझोता नहीं होता है तो फिर अमरीका इस समझोते से पीछे हड़ जाएगा। ये जानकारी हमास ने तुर्की विदेश मंतरला को दी है कि अमरीका ने ऐसी इसी बात क रही है दोस्तों आपको क्या लगता है किया वाकिए में अमरीका इतनी कोशिश कर रहा है अमरीका को इतनी फिकर है समझोता करवाने कि वैसे मुझे तो認नि मैं खुद की बताऊं तो ये सिर्फ और सिर्फ एक दिखावा है क्योंकि अमरीका अगर चाहे तो एक दिन में सीस फायर हो सकता है समझोता हो सकता है जो कुछ भी इसराईल कर रहा है जितनी भी हतियार इसराईल गाजा में गिरा रहा है उसमें से ज्यादातर हतियार जो है वो तो अमरीका के ही है या फिर अमरीका के कहने पर ही दोसरे देश इसराईल को हतियार पहुंचा रहे है तो अमरीका की बात क्यों नहीं मानेगा नेतनिया हो ये सिर्फ और सिर्फ दुनिया को बेगुफ बनाया जा रहा है और कुछ नहीं दुनिया को धोके में रखा जा रहा है इसके बारे में आप क्या क्या कहना है फिलाल इस रिपोर्ट में इतना ही कुछ नहीं खबरों को लेकर जल ही आपके सामने हाजर हो जाओंगा अपना धियान रखिएगा तब तक के लिए ख़दा हाफिज